यहाँ भी पाप अत्याचार बढ़ जाते हैं, वहाँ ऐसी चीजें बढ़ती जाती हैं। कुदरत का अपना कानून है। कुदरत के साथ दोस्ती रखते हो, संभाल करते हो तो वो आपकी भी संभाल करेगा। कुदरत से छेड़छाड़ करते हो तो उसकी छेड़छाड़ फिर बहुत बड़ी होती है। लेकिन इंसानियत के नाते हमारा फर्ज होता है कि ऐसे दुख दर्द में शामिल होके उनके दुख दर्द को दूर करना और रोते हुओं को हंसाना, दुखी आत्माओं को मालिक के नाम से सुखी कर देना। तो प्यारी साध संगत जियो, महाराष्ट्र में भूकंप आया, सरसा में घग्गर नदी का बांध टूटने वाला था। सरसा निवासियों को पता होगा, सन हमें ख्याल में नहीं, शायद 90 में था कुछ, 90 के बीच में, 96 हो, 97, 8, ऐसा कुछ याद नहीं। तो सरसा शहर में सब जगह पानी आ गया था और एयर स्टेशन जो है वो भी डूबने वाला था। आर्मी लगी रही लेकिन बात बनी नहीं। तो तब शास्त्र नाम जी शाह मस्ताना दाता रहबर के आप में से बहुत से प्यारे बच्चे बैठे हैं, ये गए और शायद कई सौ मीटर लंबा बांध बांध दिया और घग्गर के नकेल डाल दी कि तू इधर नहीं आ सकती। सब लोग हैरान थे, दंग थे कि ये कैसे पॉसिबल है। सब लोग छोड़ के भाग गए थे, सामान निकालने को तैयार हो गए थे, लेकिन वो बांध बांध के तब से ये शुरू हुआ है। महाराष्ट्र में भूकंप आया था, लातूर या किसी साइड में, तब भी सेवादार गए थे। तो हर जगह सेवादार पहुंचते हैं और अब भी पहुंचे और अब भी पहुंचेंगे, सामान वहां जा रहा है। तो ये शास्त्र नाम शाह मस्तान दाता रहबर ने किया। अंडमान निकोबार में आर्मी के 10 लोग पहुंचे थे और ये 21 पहुंच गए थे, छोटी छोटी कश्तियों पे, बड़ी कश्तियों पे सवार होके, और लोगों को पेड़ों से उतार उतार के उनकी जिंदगी बचाई थी। डॉक्टर थे बीच में टीम के। हम तब जाना चाह रहे थे, और जगहों पे तो गए, लेकिन वहां कहने लगे गुरुजी पॉसिबल नहीं है, वहां कोई साधन ही नहीं है कि आपको पहुंचा पाए। तो प्यारी साध संगत जियो, ये सब नेकी भलाई के काम करना कहना आसान होता है। लोग वहां से भाग रहे हैं और सेवादार वहां जा रहे हैं कि हमने काम करना है, हमने लोगों की जिंदगी बचानी है। बहत्तर बहत्तर घंटे बाद 133 पता नहीं कितने घंटों बाद लोगों को बचाया था। तो ये सब भगवान की कृपा है, उसकी दया में रहमत है। तो ये सच्चा सौदा किसी के लिए खतरा नहीं है, घबराओ मत। हम हाथ जोड़ जोड़ के कहते हैं, ना ये कोई अलग से सरकार है, ना ये अलग से कोई धर्म दीन मजहब है, और ना ही कोई इनका अलग से राज्य है। इस राज्य में रहते हैं जो देश, भारत देश के नागरिक हैं सबके सब, और भारत देश के ही साथ मिलके पूरी दुनिया में इस देश की संस्कृति को फैलाना चाहते हैं कि हमारा देश, हमारी संस्कृति, हमारे धर्म सर्वोत्तम है और कोई राजनीति, कोई यहाँ राजा पाजा कोई भी नहीं है। सो यही शिक्षा है यहाँ पे कि एक दूसरे की सेवा करो। जब भी कोई ऐसी आपदा आती है, जाके कंधे से कंधा मिला के उनके दुख में खड़े हो जाओ, उनको दुख दूर करने की कोशिश करो। तो साईं मस्ताना जी शास्त्राम जी दाता का ये दर अपने आप में एक अलग सेवा का दर है, इंसानियत का दर है। इनके जज्बात जबरदस्त हैं, इनके जज्बात इंसानियत से परिपूर्ण हैं। जब ये सारे सेवादार सेवा करते हैं तो फिर परवाह नहीं करते अपने आप की, पर वो मालिक परवाह करते हैं। वो जाने उसका काम, फिर लग जाते हैं तो कुआं खोद के प्रिंस को भी बाहर निकाल लाते हैं। तो प्यारे साध संगत जियो, ये साईं मस्ताना जी शास्त्राम जी दाता रहबर ने सच्चा सौदा चलाया है, बनाया है। इसमें सबका भला करने के लिए, किसी का बुरा तो सोचा भी नहीं जाता यहाँ। हर धर्म का सत्कार, हर किसी से प्यार, हर किसी से मोहब्बत का पाठ पढ़ाया जाता है, शिक्षा दी जाती है इंसानियत की। कॉलेज है जिसमें पढ़ाया जाता है इंसानियत का पाठ। ये ऐसा कॉलेज है, यहां रूहानियत का पाठ पढ़ा के इंसान को भगवान तक पहुंचाया जाता है। ये वो स्कूल कॉलेज है, यहां गम चिंता टेंशन को मिटाने का सच्चा सबक पढ़ाया जाता है। अजी यह वो स्कूल कॉलेज है, यहां अगला जहान ही नहीं, ये जहान भी संवर जाए ऐसा रास्ता बताया जाता है।